यूट्यूब फैमिली, आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने YouTube channel Only for you with kamal में। हम लोग एक नए वीडियोस की श्रृंखला शुरू किए हैं, जिसके अंतर्गत हम इंडियन इंस्पिरेशनल पर्सनैलिटी के बारे में जानेंगे। इसमें प्रत्येक दिन जिनका भी जन्मदिन होगा उनसे जुड़ी वीडियोस डाली जाएंगी। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियोस ज़रूर अच्छा लगेगा। अगर आप कुछ हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चलिए आज का हम वीडियो शुरू करते हैं। गांव में कहा जाता है कि वही आदमी बुद्धिमान होता है जिसे मार संहार दोनों आता हो। कहने का मतलब यह है कि हमें पता होना चाहिए कि अपने दुश्मन से कब लड़ना है और कब लड़ाई से बचना है। आज हम ऐसे ही व्यक्ति के बारे में जानेंगे जिसकी कुशलता एवं युद्ध नीति के कारण हम कारगिल जैसे युद्ध में बाजी मार गए और उनकी रणनीतिक सूझबूझ के कारण China जैसे बड़े देश को गलवान घाटी में पीछे हटना पड़ा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं भारत के वीर बहादुर LIEUTENANT GENERAL YOGESH KUMAR JOSHI की। LIEUTENANT GENERAL Y.K.joshi का जन्म 5 जनवरी 1962 ईस्वी में फरीदाबाद, हरियाणा में हुआ था। इनके पिता आरपी जोशी गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे और इनकी माता मीनाक्षी जोशी गृहिणी थी। ये अपनी शुरुआती शिक्षा पूरी करने के बाद एनडीए के एग्जाम में पास होने पर एनडीए पुणे के छात्र बन गए। यहीं से इन्होंने अपनी जूनियर मिलिट्री ट्रेनिंग और ग्रेजुएशन पूरा की। इसके बाद इन्होंने Indian army ज्वाइन किया और ट्रेनिंग के लिए देहरादून चले गए और ट्रेनिंग पूरा होने पर इन्हें 13 जम्मू एंड कश्मीर राइफल्स के ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया। ये लगातार अपने काम में माहिर होते गए और पहले लेफ्टिनेंट, फिर कैप्टन और एडीजीपी बने। ये जीओसी ऑफ 14 कॉर्प्स के पद पर भी कार्य कर चुके हैं। ये जे एंड के राइफल्स और लद्दाख स्काउट रेजिमेंट के कर्नल भी रह चुके हैं। LIEUTENANT GENERAL Y.K.joshi के युद्ध रणनीति एवं कुशलता दिखाने का समय भी आया जब Pakistan ने कारगिल की सभी स्ट्रेटेजिक चोटियों पर घुसपैठ करके कब्जा कर लिया। तब भारतीय सेना ने सभी चोटियों को वापस अपने कब्जे में लेने के लिए शुरू किया ऑपरेशन विजय। और इस ऑपरेशन को लीड करने की जिम्मेदारी मिली भारत के रणबांकुर वीर योद्धा, साहस का दूसरा नाम LIEUTENANT GENERAL.y.k.joshi को। उनके आदम्य साहस, रणनीतिक सूझबूझ एवं दूरदृष्टि के कारण ही हम टोलोलिंग टॉप और बतरा टॉप के साथ सभी चोटियों को वापस लिए और Pakistan को एक बार फिर मुंह की खानी पड़ी और भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। उनकी बटालियन को कारगिल युद्ध के दौरान दो परमवीर चक्र, आठ वीर चक्र, चौदह सेना मेडल सहित कुल पच्चीस से अधिक वीरता पदक मिला। LIEUTENANT GENERAL.y.k.joshi को China का एक्सपर्ट भी माना जाता है, क्योंकि इन्हें अच्छी तरह से चाइनीज़ भाषा का इस्तेमाल करना आता है और ये कई बार China विजिट भी कर चुके हैं। इसलिए इन्हें फरवरी दो हज़ार इक्कीस को नॉर्दर्न Army Commander बनाया गया। जब गलवान घाटी में Indian army और पीएलए के बीच झड़प हुआ तो दोनों देश युद्ध के मुहाने पर आ खड़ा हुए। अब या तो दोनों देश युद्ध करते और हजारों लाखों की जानें जाती और दोनों देश दशकों दशक पीछे चले जाते, या सूझबूझ के साथ इस युद्ध को टाला जा सकता था। इसके लिए लगातार पांच बैठकें हुई और चाइनीज आर्मी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं थी। तब LIEUTENANT GENERAL.y.k.joshi ने उनतीस से तीस अगस्त की रात को एक साहसिक कदम लिया और रेजेंगला सहित कई सामरिक दृष्टि से ऊंची चोटी पर कब्जा बनाकर वहां अपने सारे हथियार और टैंक्स उतार दिए, जिसके देखने के बाद चाइनीज आर्मी ने भारत के साहस और बुद्धिमानी का लोहा मान लिया और पीछे हटने के लिए तैयार हो गए। LIEUTENANT GENERAL.y.k.joshi को अपने करियर के दौरान कई मेडलों से सम्मानित किया गया। उनमें से कुछ मेडल ये हैं: उत्तम युद्ध सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल, वीर चक्र और सेना मेडल। तो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप लोग इसे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।